हेलो, स्वागत है आपका Cric Blast Radio पर द Buildup के एक और एपिसोड के साथ हाजिर हूँ मैं। मेरा नाम है सत्यम और मेरे साथ एक और एपिसोड में सौरभ दा। सौरभ दा, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you so much Satyam और I am back again and I am loving this.
मुझे भी बहुत मज़ा आ रहा है और मज़ा मुझे लगता है कि आएगा जब आज मुकाबला शुरू होगा राजस्थान और पंजाब के बीच मुंबई में।
Hmm
इस प्रतियोगिता का चौथा मुकाबला है।
hmm
क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं आप इस मुकाबले से? ये दो वो टीमें हैं जो अभी तक हमें एक्शन में नज़र नहीं आई हैं।
और उनको ज़्यादा फुटेज भी नहीं मिलता है।
जी,
रीज़न बीइंग कि इनके पास कोई ऐसे सुपरस्टार क्रिकेटर्स नहीं है, like RCB have Virat, Mumbai have Rohit Sharma, तो ऐसा कोई you know international superstar इनके पास मौजूद नहीं है, Indian superstar to be honest. भले ही राजस्थान के पास बेन स्टोक्स हैं और आपके पंजाब के जॉस बटलर हैं और uh, पंजाब के पास भी सुपरस्टार्स हैं।
जॉस बटलर हैं। Yes, they have KL Rahul, Nicholas Pooran, Chris Gayle.
They have KL Rahul, they have Chris Gayle. Chris Gayle से बड़ा तो ऑब्वियसली रिसेंट टाइम में कोई भी नहीं, बट स्टिल I feel ये दोनों टीम्स अंडर अचीवर हैं।
T twenty cricket में राजस्थान ने बदलाव की कोशिश की है। वैसे नया कप्तान नियुक्त किया गया है संजू सैमसन के रूप में। पहला एक्सपीरियंस होगा उनका इस टूर्नामेंट में कप्तानी का।
This will be huge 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 challenge for him to be honest, क्योंकि एज अ बैट्समैन पिछले दो तीन साल में संजू सैमसन uh, ने एक नेक्स्ट लेवल को अचीव करने की कोशिश करी, उसकी तरफ बढ़ रहे हैं।
For him, या या
जब नए नए आए थे आईपीएल में तो ब्रिस्क ट्वेंटीज़ थर्टीज़ लगाते थे, लेकिन पिछले दो तीन सीजन देख रहे हैं he is converting twenties thirties to big seventies eighties और मैच विनिंग कंट्रीब्यूशन बढ़ रहे हैं। तो समझ में आता है निर्णय कि आप इस समय अपने बेस्ट बैट्समैन को आपने कैप्टन बना दिया, जो कि नजर भी आता है।
सही बात है।
He is a genuine genuine match winner और इसीलिए इंडिया कॉलअप भी रिसेंटली उन्हें देखने को मिला। लेकिन कप्तानी करना हर किसी की बस की बात नहीं है। और रही बात कप्तानी के एक्सपीरियंस की, संजू सैमसन की अगर बात करें, हाल ही में जो सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी हुई है उसमें केरला ने कप्तानी का भार संजू सैमसन को दिया था, तो उनके एक्सपीरियंस अब थोड़ा बहुत हो गया है, बट लेकिन केरला की कप्तानी करना और एक और एक आईपीएल टीम की कप्तानी करना, chalk and cheese, massive difference है
तो एक्सपीरियंस ऑब्वियसली है और आईपीएल टीम की सही बात है। वैसे अगर बैटिंग ऑर्डर कंपेयर करेंगे सौरभ दा, तो पंजाब के पास अगर एक्सप्लोजन है क्रिस गेल और निकोलस पूरन के रूप में, तो राजस्थान के पास भी बेन स्टोक्स और जॉस बटलर हैं। लेकिन जब टॉप ऑर्डर में बैटिंग की बात आती है तो वहाँ राजस्थान पिछड़ती हुई नज़र आती है। यस, बेन स्टोक्स हैं उनके पास, लेकिन पंजाब के पास राहुल हैं, उसके अलावा मयंक अग्रवाल भी हैं, तो वहाँ एक बहुत बड़ा डिफरेंस देखने को मिलता है। मनन वोहरा या यशस्वी जायसवाल, कौन करे ओपन स्टोक्स के साथ?
यार। या to be honest Manan Vohra is a talent, बहुत बढ़िया बैटिंग करते हैं, लेकिन वो भी अंडर अचीवर टाइप हैं, वो थर्टी फोर्टीज़ वाले हैं, फिर उससे वो कन्वर्ट नहीं कर पाते हैं।
या he is मनदीप सिंह और वो दोनों एक जैसे।
बिल्कुल। और अगर मैन टू मैन भी बात करें, Punjab is looking a better side.
या
अगर आप पेपर पे देखें तो they have more match winners in their side.
Robin Uthappa को उन्होंने जाने दिया, चेन्नई को लोन कर दिया, लोन क्या कर दिया एक्चुअली दे दिया, थोप दिया।
हम्म थोप दिया। <laughs>
<laughs> तो उसकी वजह से डेफिनेटली ज़्यादा मौके मिलेंगे या तो मनन वोरा को या यशस्वी जायसवाल को।
सत्य आपने रॉबिन उथप्पा का ज़िक्र किया। To be honest Robin Uthappa अब वैसे क्रिकेटर नहीं रहे जो आज से चार पाँच साल पहले हुआ करते थे, जब वो के के आर को रिप्रेजेंट करते थे। अब to be honest I don't think so Rajasthan Royals से चेन्नई सुपर किंग्स गए हैं तो I don't think so Rajasthan Royals को इतनी कमी खलेगी उनकी। They have sufficient options और चेन्नई सुपर किंग्स पे उन्हें कितने मैच खिलाएगी ये देखना पड़ेगा but I don't think so कोई मैसिव इम्पैक्ट डाल पाएँगे वो किसी भी फ्रेंचाइज के लिए। I think उन्होंने अपना प्राइम देख लिया है।
जी।
I don't think so कि कुछ मैसिव कंट्रीब्यूशन कर पाए। मुझे सरप्राइज़ करेंगे अगर वो करते हैं ऐसा।
रिप्लेसमेंट अगर देखें जोफ्रा आर्चर का तो मुस्तफ़िज़ुर रहमान एक विकल्प हो सकते हैं और एंड्रू टाई हैं, दोनों अच्छे खिलाड़ी हैं, लेकिन शायद जोफ्रा आर्चर जो अभी युवा हैं और पीक ऑफ his powers पे ऑपरेट कर रहे हैं, वो बात नहीं है इन लोगों में।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म। जो कंधों में जान जोफ्रा आर्चर के है वो किसी के नहीं है टू बी ऑनेस्ट और आपने मुस्तफ़िज़ुर रहमान का ज़िक्र किया, आज से तीन चार साल पहले आप बोलते तो शायद वो मेरे नंबर वन बॉलर होते।
ओ यस, नहीं है।
वो क्या स्लोवर थे, एक खतरनाक थे।
एक सीज़न था जब वो बहुत ख़तरनाक थे, उनके कटर्स का कोई जवाब ही नहीं था किसी के पास।
और शायद वो एस आर एच के लिए खेल रहे थे उस समय।
यस बिल्कुल।
हाँ बिल्कुल। I don't think so कि अब लॉजिकल रहेगा कि आप इनिशियल स्टेजेस में उनको ट्राई करें। I think they will go with Indian contingent. उनके पास इंडियन कंटिजेंट में जो ऑप्शंस हैं लाइक जयदेव उनादकट जो कि कटर अच्छी डालते हैं, और उनके पास कार्तिक त्यागी भी हैं, और कार्तिक त्यागी के अलावा एक और पेसर उनके पास है जिसको वो ट्राई कर सकते हैं। तो अगर आप मुझसे बोलेंगे पेस डिपार्टमेंट क्या होगा, I think they should go with Indian contingent. Andrew Tye और अगर मुस्तफ़िज़ुर रहमान टॉसेड होगा तो I will go with Andrew Tye. वो बेटर फॉर्म में, रिदम में अभी बॉलर पिछले दो तीन सालों में,
जोफ्रा आर्चर वैसे लंबे समय के लिए बाहर हैं, पहले चार हफ्ते पहले चार हफ्तों के लिए तो वो बाहर हैं ही आईपीएल के, और एक तो फिंगर की सर्जरी हुई है और एल्बो में भी इशू है, तो एक इंजरी नहीं है, एक से ज़्यादा इंजरीज से इस समय ग्रस्त हैं जोफ्रा आर्चर।
लगभग दो तीन महीनों के लिए। हम्म ओ हम्म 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 और काफ़ी लंबे समय से देख रहे हैं हम, पिछले दो तीन सालों में काफ़ी मर्तबा इंजर हो चुके हैं इंग्लैंड के लिए भी, और अब फ्रेंचाइज क्रिकेट में एक बड़ी इंजरी हुई है,
जब जिस स्पेस पे वो बॉलिंग करते हैं वो तो एक हमेशा खतरा रहेगा ही।
एक कॉज ऑफ कंसर्न रहेगा।
यस,
और ऑब्वियसली जिस पेस से करते हैं और जितने कदमों से करते हैं, ज़्यादा लंबा रन अप नहीं है, तो बहुत ज़्यादा आप बाहर ले रहे हैं अपने बैक पे, अपने शोल्डर्स पे, तो कभी ना कभी बॉडी तो टूटेगी, ये फैक्ट है।
अगर उन खिलाड़ियों की हम बात कर ही रहे हैं जो अभी अवेलेबल नहीं है, तो डेविड मिलर हालांकि हैं ज़रूर इंडिया में, लेकिन सिलेक्शन के लिए वो भी उपलब्ध नहीं होंगे क्योंकि क्वारंटीन के नियमों के हिसाब से अभी अवधि पूरी नहीं हुई है और टाइम कट जाता है तो उसके बाद आपको कागज़ लेके आना पड़ता है, और वो अभी तक वैसा नहीं कर पाए क्योंकि समय उतना बीता नहीं है, तो वो भी अवेलेबल नहीं है।
कागज़ कागज़ रसीद रसीद लेके आनी पड़ती कि ये देखिए मैं अब फाइनली क्वारंटीन पीरियड मैंने सर्व कर लिया।
जी रसीद लेके जी।
लेकिन डेविड मिलर को एज if now, क्योंकि अगर आपने हाल के पाकिस्तान सीरीज देखी उसमें बहुत कमाल के फॉर्म में थे, बहुत बढ़िया बैटिंग कर रहे थे, ज़बरदस्त हिटिंग कर रहे थे,
ओ यस, ऑल्दो पाकिस्तान जीत गया क्योंकि लास्ट मैच में सारे की प्लेयर्स तो इंडिया आ गए थे।
सारे इंडिया आईपीएल खेलने आ गए थे।
जी ओ Make sense Saurabh da I would do the same
वो ज़रूरी चीज़ें करनी है लाइफ में उन्हें। Make sense बिल्कुल, पैसा कमाना यार। तो yes David Miller initial matches में नहीं होंगे, लेकिन इस सीज़न में आप देखेंगे शायद डेविड मिलर को ज़्यादा चांसेस देंगे राजस्थान रॉयल्स। पिछले सीज़न में बहुत कम मैचेस, ना मात्र के बराबर मैचेस खेले थे पिछले सीज़न में उन्होंने।
yes. या
इस साल चांस ज़्यादा मिल सकता है।
सौरभ दा इससे पहले कि हम शो समाप्त करें कुछ सवाल हैं मेरे मन में उनमें से एक सवाल है क्रिस गेल के बारे में।
हम्म
अक्सर हमने देखा है और ये सिर्फ इस टीम के साथ नहीं है पंजाब के साथ नहीं है इससे पहले भी हो चुका है कि क्रिस गेल को शुरू में नहीं खिलाया जाता है और बाद में आप खिलाते हैं और रियलाइज़ करते हैं कि यार पहले ही खिला लेना चाहिए था।
हम्म हम्म ओ यस हम्म
क्या इस साल भी वही गलती करेगी पंजाब या आपको लगता है कि शुरू से वो मौका मौके देना स्टार्ट कर देंगे क्रिस गेल को?
हम्म
और आपके हिसाब से बेटर क्या है?
और आपने इस गलती का जिक्र किया जो टीम्स कर रही हैं, पंजाब ने पिछले सीज़न में काफ़ी लेट खिलाया था उन्हें, लेकिन आते ही रन बनाना स्टार्ट कर दिया था।
यस और आते ही रन बनाना स्टार्ट कर दिया था उन्होंने।
तो अगर इसको सम अप करना हो, के राहुल ने रिसेंटली एक स्टेटमेंट दिया है, उन्होंने बोला है कि हम लोग साल भर मेहनत करते हैं, साल भर नेट्स में घंटों बैटिंग करते हैं, क्रिस गेल साहब हैं, ये पूल में चिल करते हैं, सीधे मैच में आते हैं और ऐसे बैटिंग करते हैं और तोड़ देते हैं और बड़े बड़े छक्के लगाते हैं।
तोड़ देते हैं।
तो बेसिकली वो बता रहे थे क्रिस गेल कितने ग्रेट हैं और टी ट्वेंटी फॉर्मेट में ही is a legend. और क्रिस गेल के सत्यम डगआउट में बैठने मात्र से जो टीम्स होती है ना ऑपोजिशन, थर थर कांपती हैं यार वो।
अगर पंजाब की बात करें तो मुझे लगता है कि उनको अपनी बैटिंग से बॉलिंग के मुकाबले ज़्यादा उम्मीदें होंगी। आ, क्या आप अग्री करेंगे इस बात से?
बिल्कुल, इसमें कोई दो राय नहीं। बैटिंग अगर हम देखें तो ज़्यादा माइट है। ओपनिंग पार्टनरशिप देखिए आप, पिछले सीज़न की मोस्ट प्रोलिफिक, सबसे कमाल की बैटिंग, ओपनिंग बैटिंग कर रहे थे वो।
यस ओ ये
के एल राहुल ने कितने बनाए थे? 670 रन बनाए थे करीब, हाई स्कोरर थे।
हाईएस्ट स्कोरर थे।
और मयंक अग्रवाल ज़्यादा पीछे नहीं थे, 420 अराउंड रन थे उनके।
मयंक अग्रवाल।
उसके बाद निकोलस पूरन, जो कि मेरे हिसाब से निकोलस पूरन हाल के समय में वर्ल्ड के top four to five batsman में आते हैं टी ट्वेंटी में की अगर हम बात करें।
टी ट्वेंटी क्रिकेट में यस
फिनोमिनल हिटर है, फिनोमिनल टैलेंट है और फ्यूचर सुपरस्टार है। अगर अभी स्टार है, ऑलरेडी सुपरस्टार है, मतलब लाइक के तो बन चुके हैं वो।
I think ऑलरेडी एक सुपरस्टार टी ट्वेंटी क्रिकेट में सौरभ दा वो दुनिया की किसी भी टीम में होंगे तो खिलाया जाएगा उनको।
टीम खिलाया जाएगा, उनका नाम आप लिख सकते हैं, इतना टैलेंट है उनमें। तो ऑपोजिशन टीम्स निकोलस पूरन के लिए बड़ा होमवर्क करके आएगी इस बार, बहुत डेंजरस प्लेयर है। एक समस्या है लेकिन कि इंडियन बैट्समैन की अगर हम बात करें, सरफराज खान है उनके पास, दीपक हुड्डा है उनके पास।
हम्म हम्म।
तो अगर आप मिडिल ऑर्डर की बात करें, जब ये सुपरस्टार्स आउट हो जाएंगे तो फिर जो बोझ होगा संभालने का वो आएगा इंडियन स्टार्स पे। तो अगर इंडियन स्टार्स की बात करें तो I will go with Deepak Hooda. Deepak Hooda ने पिछले सीजन कमाल की कुछ पारियां खेली थी और सिंगल हैंडेडली पंजाब को कुछ मैचेस में जिताया था। तो अगर आप मिडिल ऑर्डर की बात करें, दीपक हुड्डा वो रोल प्ले कर सकते हैं एक मैच फिनिशर का।
राजस्थान के पास भी बेन स्टोक्स के साथ पारी की शुरुआत करने के लिए जॉस बटलर हैं। लोग कहेंगे यार खिलाते क्यों नहीं हो तुम उनको, ओपन करवाओ ना। बट प्रॉब्लम यह है कि अगर जॉस बटलर ओपन करेंगे तो नीचे कौन आएगा बैटिंग करने के लिए?
हम्म मिडिल ऑर्डर कौन संभालेगा?
कौन संभालेगा?
तो आई थिंक लॉजिकल है कि जॉस बटलर
को नीचे रखें।
नीचे रखा जाए, बेन स्टोक्स यशस्वी यशस्वी जायसवाल अगर आप मुझसे पूछें।
स्टोक्स के साथ आपको एक ओपनर चाहिए। चलिए जो भी होगा हम आपको सब बताएँगे। हम आपको पल पल की खबरें देते हैं Cric Blast Radio पे। आईपीएल के हर एक मुकाबले के दौरान हम लाइव होते हैं। टॉस के बाद ही आ जाते हैं लाइव। सात बजे टॉस होता है और हम लाइव हो जाते हैं। तो आप लोग भी आइए और सात बजे ट्यून इन कीजिए, हमें Cric Blast Radio पे मज़ा आएगा। थोड़ी देर में यह मुलाकात होती है, तब तक के लिए मैं बाय कहता हूँ और सौरभ दा भी बाय कहते हैं।
Bye bye see you.